इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि amount payable होता क्या है इसके बारे में देखें यहाँ पर आपका एक discount prices रहता है या फिर आप कुछी delivery application से process कर रहे हूँ तो delivery charge रहता है या फिर आपका conventions fees हो वो रहती है तो basically कही तरीगे कि payment चीजे रहती है बट amount payable क्या रहता है देकि amount यह रहता है जो आपको pay करना होता है यानि कि चाहिए वो 300, 310, 399 में हो कितने भी हो वो आपको order करने से पहले pay करने रहते हैं तो वो account payable options रहता है account payment रहती है तो इतने हमें amount करने हैं चाहिए discount कितना भी हुआ हो चाहिए यहाँ पर convention fees या फिर charges वगेरा हटा हो टूकर जो हमें pay करने रहते हैं वो हमें payable account दिखाता है तो यह रहता है payable account amount अगर यहाँ पर आपको समझ माया हो तो वीडियो को like कर दीजेगा और चैनल को subscribe भी कर दीजेगा